sharuk khan को इस बात को याद याद रखना चाहिए कि अगर इस देश का बहुसंख्यक समाज उनकी फिल्मों का बहिष्कार कर देगा तो एक आम मुसलमान की तरह उनको भी सड़कों पर भटकना पड़ेगा।
दोस्तों, आपकी एकता में इतनी ताकत है कि आप किसी को भी झुका सकते हैं, फिर चाहे वो कोई शहंशाह हो, दबंग हो, अली हो, चाहे कोई गिड़गिड़ाता हुआ किंग खान। आखिर किंग खान क्यों गिड़गिड़ा रहा है, वो वजह हम आपको बताते हैं। दरअसल अभी कुछ दिन पहले आपको याद होगा कि सैफ अली खान की तांडव फिल्म आई थी, तांडव वेब सीरीज आई थी, जिसको रिलीज करने से पहले उन लोगों ने हिंदू देवी देवताओं के बारे में तनिक नहीं सोचा था। लेकिन जब हिंदुओं ने तांडव का बहिष्कार जमकर किया तो तांडव बनाने वाले घुटनों पर आकर हिंदुओं से माफी मांगने लगे। लेकिन अभी हाल ही में sharuk khan भी अपनी फिल्म पठान रिलीज करने वाला है, जिसमें हिंदुओं पर बहुत अत्याचार दिखाया गया है और मुस्लिमों को बहुत ज़्यादा ताकतवर। इसलिए सैफ अली खान जैसा हाल पठान का ना करे हम हिंदू। उसने हिंदुओं से अपील की है कि पठान फिल्म बनाने के लिए उसने अपना मन्नत यानी घर गिरवी रख दिया है। अगर हम हिंदुओं ने उसकी फिल्म नहीं देखी तो वो रोड पर आ जाएगा। दोस्तों, उसका हिंदुओं के सामने यूं गिड़गिड़ाती अपील करना मुझे तो बड़ा अचंभा हो रहा है कि हिंदुओं के भगवान को जी भर कर गालियां देने वाला, पाकिस्तान को नोटों की खैरात देने वाला आखिर एक फिल्म के लिए भला अपना घर दांव पर लगा सकता है क्या? बिल्कुल नहीं। इन मुस्लिम बॉलीवुड कलाकारों ने हमेशा हम हिंदुओं को बेवकूफ़ बनाने के लिए बहुत सारी कोशिशें की है, लेकिन अब हमें समझना होगा कि जब तक हम इन्हें इनकी असली जगह और औकात नहीं दिखा देते, तब तक हम इन दोगले बॉलीवुडियाओं की कोई अपील नहीं स्वीकार करेंगे। दोस्तों, आपको पता है कि सैयद उपाधि मुसलमानों में किसे दी जाती थी या अब भी दी जाती है? दरअसल जब कोई मुसलमान सौ हिंदुओं का खून बहाता है यानी सेंचुरी बनाता है, जिस तरीके से आप क्रिकेट में सौ रन बनाते हैं, उसी तरीके से जब कोई मुसलमान सौ हिंदुओं का खून बहाता है तो उसे सैयद उपाधि से नवाजा जाता है। क्या आपको पठान का मतलब मालूम है? पठान उपाधि उसे दी जाती थी जो सौ से ज्यादा हिंदुओं का खून या धर्म परिवर्तन करवाता था। sharuk khan ने अपनी फिल्म का नाम पठान ही क्यों रखा? क्योंकि वो आपको याद दिलाना चाहता है कि उसके मुस्लिमों को पठान इसलिए कहा जाता था क्योंकि उन्होंने हमारे हिंदुओं का खून बहाया था, हमारे हिंदुओं का धर्म परिवर्तन कराया था। दोस्तों, आपको पता है सोशल मीडिया और बिकाऊ मीडिया और इनके अंधे मुस्लिम फैंस इन्हें हम हिंदुओं की नज़रों में ऊंचा, सच्चा और सीधा दिखाने के लिए अनेकों फेक पब्लिसिटी करते हैं ताकि हम हिंदू जाग ना पाएं। और दो चार मेरे जैसे जो जाग जाते हैं उन्हें भी वो सेकुलर हिंदू ये कहकर सुला देते हैं कि sharuk khan बहुत अच्छा इंसान है, तुम्हें उसकी कामयाबी से जलन है, वगैरह वगैरह। बस फिर क्या, जगे हुए हिंदुओं का हौसला टूट जाता है और फिर से वो सो जाते हैं।
कि हाँ यार, इसने मेरा क्या बिगाड़ा है। भले ही नेटवर्क मार्केटिंग का बिजनेस आपको पाँच साल की नाम शोहरत ढाई साल में दे देगा, आपको नौकरी करने की या गुलामी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन उसी नेटवर्क मार्केटिंग का कोई बंदा आपको रातों रात अमीर बनने का दावा करता है तो आप क्या करते हैं? शायद जाग जाते हैं। यहाँ भी आपको वही करना है। आपको पठान फिल्म बनाने वाले को ना तो माफ करना है और ना ही उनकी फिल्म देखनी है, क्योंकि ये वही दोगले बुड़के हैं जिन्हें खुद पर और इनकी हराम की कमाई पर बहुत ज्यादा घमंड है। और ये वो भी हैं जो हमारे भगवानों, पंडितों, मूर्तियों, मंदिरों का अपमान कर पैसा कमाते हैं। और इतना ही नहीं, हिंदू माताओं बहनों को प्यार के जाल में फंसाकर मुसलमान और उनकी कौम बढ़ाते हैं। इसलिए sharuk khan की अपील से पहले मेरी अपील सुनिए। अब वक्त है इनकी औकात दिखाने और इन्हें नंगा कर इनका तमाशा बनाने का। इसीलिए जिस तरह आपने तांडव का विरोध किया है, जमकर आप आने वाली सभी मुसलमानों की फिल्मों का विरोध करेंगे।
sharuk khan को इस बात को याद याद रखना चाहिए कि अगर इस देश का बहुसंख्यक समाज उनकी फिल्मों का बहिष्कार कर देगा तो एक आम मुसलमान की तरह उनको भी सड़कों पर भटकना पड़ेगा। मुद्दों पर, तथ्यों पर बात होनी चाहिए। भारत के अंतर्राष्ट्रीय छवि को खराब करने की जो, जो अंतर्राष्ट्रीय साजिशें हो रही हैं, उस साजिश से सबको बचना चाहिए। और अगर कोई इस प्रकार की साजिश किसी व्यक्ति या किसी पार्टी को निशाना बनाने के लिए पूरे देश को या बहुसंख्यक समाज को, दुनिया का सबसे सहिष्णु समाज को, ये तो हिंदू समाज है, उस हिंदू समाज को बदनाम करने के लिए कोई इस प्रकार के षड्यंत्रों में शामिल है तो उसकी सामूहिक निंदा होनी चाहिए, उसका सामूहिक बहिष्कार भी होना चाहिए।
पाक आतंकी और मुंबई ब्लास्ट का मुख्य आरोपी है हाफिज सईद ने जो है कहा है कि अगर ऐसे लोग sharuk khan हो या फिर जो साहित्यकार हैं वो लोग अगर असुरक्षित महसूस कर रहे हैं भारत में तो वो पाकिस्तान आ सकते हैं, निमंत्रण दे रहा
हाँ, बखूबी जाएँ लोग, हम भी इसका स्वागत करेंगे कि ये लोग जाएँ। कम से कम भारत को बदनाम करने वाले लोग अपनी वास्तविकता और अपनी औकात को भी समझेंगे। एक बार जामा मस्जिद के इमाम ने पाकिस्तान जाकर के देखा था, जब कुत्तों की तरह उसको दुत्कारा गया था वहां से, तो उसी प्रकार से यही हाल इनको भी होंगे।
है। एक आतंकी ऐसा कह रहा है।
मैं कह रहा हूं ना, चाहे ये, ये लोग आतंकी भाषा ही यहां बोल रहे हैं। मुझे लगता है sharuk khan की भाषा में और हाफिज सईद की भाषा में कोई अंतर नहीं है।